हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel electrical JNP पर। उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। तो हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ और आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं washing machine को किस तरीके से repairing किया जाता है। तो हमारे पास एक washing machine आया हुआ है जो कि वीडियोकॉन कंपनी का है। उसमें ड्राई मोटर जो कि सुखाने वाला जो होता है वो काम नहीं कर रहा है। कहने का मतलब है कि वो चालू नहीं हो रहा है। तो आज की वीडियो में उसी को repairing करेंगे हम, किस तरीके से उसे repairing किया जाता है, कैसे चेक करते हैं, पूरी जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारे पास ये washing machine जो कि हमने पीछे से इसके जो है कि कवर को खोल दिया है। यहाँ पे ये ड्राइंग देख सकते हैं, इस ड्राइंग में पूरी इसकी जानकारी दी गई है, किस तरीके से इसके कनेक्शन है, वो सभी चीज़ें इस ड्राइंग में बताया गया है। यहाँ पे हमारा ये देख सकते हैं वायरिंग और हमारा ये ड्राई वाला मोटर, जैसा कि हमने बताया अभी आपको कि हमारा ये ख़राब है तो इसी को हम खोलेंगे। और हमारा ये वाला मोटर बिल्कुल ओके है तो इसको हम नहीं कुछ करेंगे। तो यहाँ पे चलिए हम खोलने का तरीका बताते हैं कि किस तरीके से हम इसको खोलेंगे। तो यहाँ पे ये मोटर देख सकते हैं, हालांकि कुछ अंधेरा लग रहा है दोस्तों, मगर मैं आपको दिखाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये दो नट लगे हुए हैं। यहाँ पे हमें ये नट को लूज कर लेना है। यहाँ पे ये देख सकते हैं ये लॉक, जिसमें ये मोटर को जो है लॉक करके यहाँ पे फंसाया गया है। इसके नीचे जो है कि स्क्रूप लगे हुए हैं, तो इन स्क्रूपों को हम खोल लेंगे। उसके बाद इसके लॉक को हम छटका देंगे तो हमारा ये मोटर बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। तो चलिए हम इसको करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे तीनों स्क्रू को निकाल लिया है, देख सकते हैं। यहाँ पे हमने इसकी जो है कि लॉक को छटका दिया है स्क्रू ड्राइवर की सहायता से। तो आप भी इस तरीके से इस लॉक को छटका सकते हैं। और उसके बाद हम इस मोटर को निकालने की कोशिश करेंगे। उससे पहले हमारा ये देख सकते हैं यहाँ पे हमने पूरी तरीके से छटका दिया है। और यहाँ पे ये तीसरा वाला भी देख सकते हैं। तो ये दोनों आपके सामने हैं। और इसके जो ये देख सकते हैं कनेक्टिंग रॉड को, इसको हमें खोलना होगा। तो यहाँ पे हम इसको भी लूज कर लेंगे, उसके बाद इस मोटर को हम निकालेंगे। तो चलिए इस मोटर को भी हम यहाँ से लूज कर लेते हैं इस कनेक्टिंग रॉड से, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। और यहाँ पे निकालने के लिए दोस्तों मैं बता दूं कि बहुत ही सावधानी से हमें इसको निकालना होगा। और यहाँ पे हम इसके नट को लूज कर लेते हैं। तो चलिए इसको हम खोल लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं आगे।
तो यहाँ पे हमने इस मोटर को खोल लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे मोटर हमारा खुल चुका है और देख सकते हैं यहाँ पे ये शाफ्ट से अलग हो चुका है पूरी तरीके से। और अब इस मोटर को हम निकालेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, हालांकि मोटर इस तरीके से अभी तो नहीं निकल रहा है क्योंकि ये बॉडी ये पकड़ के रखा हुआ है। तो इस बॉडी के जितने भी स्क्रूप हैं इन सभी को हमें खोलना होगा, उसके बाद ही हमारा मोटर निकलेगा। फिर भी हम देखते हैं, वैसे प्रयास करते हैं, अगर हमारा मोटर वैसे निकल जाता है तो ठीक है, नहीं तो हमें इनके जो ये साइड साइड जो देख रहे हैं स्क्रूप लगे हुए हैं, इन सभी को खोलना होगा। तो चलिए देखते हैं हम। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने मोटर को बिना बॉडी खोले हुए ऐसे ही निकाल लिया। हालांकि बहुत ही आराम से हमने इसको निकाला है, बहुत ही सावधानी पूर्वक, क्योंकि ज़रा भी अगर हम ज़ोर ज़बरदस्ती करेंगे तो ये बॉडी इसके क्रैक हो सकते हैं और इजीली हमने इसे बहुत ही सावधानी से निकाला है। तो यहाँ पे हमने मोटर को निकाल लिया है। अब चलिए इसके हम जो है वाइंडिंग को चेक करते हैं। हालांकि हमने पहले ही इसके जो है कि वाइंडिंग को चेक कर लिया था। वो वाइंडिंग चेक करने का तरीका दोस्तों बहुत ही सिंपल है, जिस तरीके से हम फ़ैन को चेक करते हैं उसी तरीके से हम चेक करते हैं इसको। तो यहाँ पे हमने निकाल के यहाँ पे देख सकते हैं काउंटर पे हमने इसको रख दिया है। और इसके जो देख सकते हैं ये तीन वायर यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये इसका जो है बॉडी अर्थ दिया हुआ है। तो इसको हम नहीं कुछ करेंगे। यहाँ पे ये देख सकते हैं इसकी जो है ब्रेक पैड जो कि देख सकते हैं यहाँ पे ये, और बहुत ही फ्री मोटर है हमारा। तो इसके बैंडिंग को चलिए हम चेक कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारा इसमें कौन सा पॉइंट गड़बड़ है। तो सबसे पहले इसके बैंडिंग को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे हम सीरीज का यूज करेंगे बैंडिंग चेक करने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ये सीरीज बल्ब जो कि चालू है, यहाँ पे जल रहा है। और यहाँ पे हम वायर को लगा लेते हैं और मोटर को हम चेक करते हैं। चेक करने का तरीका दोस्तों जैसे ही फ़ैन को हम चेक करते हैं उसी तरीके से चेक करेंगे। और यहाँ पे हमने आपस में शॉर्ट किया, हमारा बल्ब जल रहा है। तो एक एक करके इस बैंडिंग को हम चेक करने की कोशिश करेंगे, आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं बैंडिंग हमारा एक लीड नहीं बता रहा है, दूसरे पे चेक करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये भी नहीं बता रहा है। और इन दोनों में आपस में शॉर्ट करके देखते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बता रहा है, ये थोड़ा सा स्पार्क हुआ है, आपको फिर से दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये स्पार्क हो रहा है, तो हमारा ये दोनों लीड सही है। हालांकि एक कॉइल इसमें गड़बड़ है जो कि देख सकते हैं नहीं बता रहा है। तो इस वाला जो है कि हम इसको खोलेंगे, ये हमारा जो नीला वाला है ये बार हमारा इसका एक पॉइंट गड़बड़ है, तो हमारा ये नहीं बता रहा है। तो चलिए इसको हम देखते हैं यहाँ से इसमें कौन सा हमारा जो ये पॉइंट गड़बड़ है। और सबसे पहले हम इसको खोलेंगे।
तो यहाँ पे खोलने का तरीका है, यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें ये रिपीट लगा हुआ है जो कि देख सकते हैं। अगर मैं आपको ध्यान से दिखाऊं तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ये रिपीट लगा हुआ है। तो रिपीट खोलने के लिए दोस्तों या तो हमारे पास ड्रिल ड्रिल मशीन होना चाहिए जो जिसे हम ड्रिलिंग करते हैं वो ड्रिल मशीन होना चाहिए, या तो फिर कोई हमें जो है कि कील की मदद से या कोई सुम्मी हो जो कि उसकी मदद से हम इसके जो है कि लॉक को तोड़ेंगे। तो हम यहाँ पे ड्रिल मशीन का यूज करेंगे, उसी की सहायता से इसके जो है रिपीट को हम तोड़ेंगे। तो चलिए दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके रिपीट, जो कि इसके रिपीट को मैं आपको एक बार दिखाऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं रिपीट, और इसके जो है प्लेट को हमने खोल लिया है। हालांकि सबसे पहले हमें अभी रिपीट को तोड़ना होगा क्योंकि बिना रिपीट तोड़े हमारा ये बॉडी बाहर नहीं आएगा। तो रिपीट तोड़ने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं, अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ देख सकते हैं रिपीट यहाँ पे लगा हुआ है, चार रिपीट इसमें लगाया गया है कंपनी के द्वारा। तो इस रिपीट को तोड़ के हम इसमें नट बोल्ट का यूज करेंगे। सबसे पहले हम इस रिपीट को तोड़ेंगे। तो रिपीट तोड़ने के लिए हमारे पास ये ड्रिल मशीन है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पे मैं तोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो आप भी इसी तरीके से किसी भी मशीन का तोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे हमने देख सकते हैं ड्रिल मशीन रखा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं हम। और यहाँ पे हमने मोटा बीट का यूज किया है क्योंकि पतला बीट से हमारा ये रिपीट नहीं टूटेगा। और इसमें हम इसके होल को बढ़ा देंगे तो हमारा ये आसानी से ये रिपीट बाहर आ जाएगा। तो चलिए इसको हम रिपीट को जो है कि होल को बढ़ा लेते हैं, उसके बाद हम इस रिपीट को निकालते आगे दिखाते हैं आपको। तो चलिए इसको कर लेते हैं और इसके बाद आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने रिपीट को जो है यहाँ पे चारों रिपीट को हमने यहाँ पे तोड़ दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये होल इसके जो है हमने चौड़ा कर दिया है जिससे हमारे रिपीट निकल गया है। यहाँ पे भी देख सकते हैं और यहाँ पे भी देख सकते हैं आप। तो चारों रिपीट को जो है हमने इसके होल को बढ़ा दिया है जिससे हमारा ये रिपीट टूट गया है। देख सकते हैं यहाँ पे ये रिपीट बाहर भी फेंक दिया है एक, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो रिपीट को हमने यहाँ पे चारों निकाल लिया है। अब हम इसके बॉडी को अलग करते हैं और देखते हैं कि इसमें बैंडिंग में क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इसके बॉडी को हम अलग कर लेते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए इसके बॉडी को अलग करते हैं। तो बॉडी को हमने यहाँ पे देख सकते हैं अलग कर लिया है। ये हमारा ये रोटर देख सकते हैं, ये यहाँ पे ये देख सकते हैं। और यहाँ पे ये हमारा देख सकते हैं बॉडी, जो कि देख सकते हैं ये नीचे का पार्ट्स है जो कि बॉडी फिटिंग है। यहाँ पे ये बूस लगा हुआ है क्योंकि ये बूस पे ही चलता है। इसमें नीचे वाले में भी बूस लगा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे ये देख सकते हैं शाफ्ट। तो यहाँ पे ये हमारा एक स्टेटर देख सकते हैं, ये कॉयल जिसमें ये हमारा बैंडिंग है। तो इसको हम काट के चेक करेंगे, देखते हैं कि हमारा ये जो कि बैंडिंग प्रॉब्लम ठीक होता है कि नहीं। अगर हमारा बैंडिंग प्रॉब्लम ठीक हो गया तो ठीक है, नहीं तो दोस्तों हम इसको जो है कि दूसरा रिवाइंडिंग करेंगे। तो चलिए हम इसको कॉयल को कटिंग करके चेक करते हैं, देखते हैं कि हमारा एक लीड कहाँ से प्रॉब्लम है। तो इसके जो है कि धागे को पहले हम काट लेंगे। तो यहाँ पे हमने देख सकते हैं यहाँ पे सभी वायर को अलग कर दिया है। हालांकि एक वायर ब्रेक हो चुका है यहाँ पे, जो देख सकते हैं यहाँ पे इसके बैंडिंग को हमने खोल दिया है। और यहाँ पे पता नहीं चल रहा है क्योंकि यहाँ पे ये जो कि देख सकते हैं यहाँ पे एक वायर ये जो खोलते समय ये ब्रेक हो गया है और कहाँ से ब्रेक हुआ वो दिखाई नहीं दे रहा है दोस्तों। और इसीलिए देख सकते हैं यहाँ पे हम बहुत इसको खोजने की कोशिश की है, तो हमारा एक जो है कि बैंडिंग जो कि नहीं है इसमें दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे एक जो कि लीड नहीं बता रहा है, तो इसको हम बैंडिंग दूसरा करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा जो है बैंडिंग प्रॉब्लम हो गया है और इसमें हम दूसरा बैंडिंग करके उसके बाद इसको हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए हम इसको यहाँ पे दूसरा बैंडिंग कर लेते हैं। और अगर आपको बैंडिंग करने नहीं आता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिए, इसकी जो है बैंडिंग का वीडियो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा और बहुत ही आसान तरीके से आप इसकी बैंडिंग करना सीख सकते हैं। और जैसे हमारा कूलर और जैसे हमारा फ़ैन वगैरह होता है उसी तरीके से दोस्तों इसका बैंडिंग होता है, बहुत ही ईजी तरीके से होता है। तो चलिए हम इसके जो है बैंडिंग को कर लेते हैं दूसरा, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमने दूसरा बैंडिंग कर लिया है जो कि देख सकते हैं आप। यहाँ पे अच्छी तरीके से हमने इसमें जो है कि धागा और अच्छी तरीके से यहाँ पे कनेक्शन कर लिए हैं। यहाँ पे हमारा ये देख सकते हैं। और अब इसको हम फिटिंग करते हैं। तो फिटिंग करने का तरीका बहुत इजी है, जैसा जिस तरीके से हम कूलर और एग्जॉस्ट को फिटिंग करते हैं उसी तरीके से हम इसको फिटिंग करेंगे। तो आइए इसको हम फटाफट फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए फिटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको फिटिंग कर लिया है जो कि देख सकते हैं आप। हालांकि फिटिंग करते समय मैंने आपको नहीं दिखाया क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है दोस्तों, इसीलिए मैंने इसको नहीं दिखाया है। अगर आप लोग फिटिंग करना नहीं जानते हैं या फिटिंग नहीं कर पाते तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे लिखिए, मैं इस पर एक अलग तरीके से आपको बता दूंगा कि किस तरीके से आप फिटिंग कर सकते हैं। फ़िलहाल हमने यहाँ पे फिटिंग कर लिया है, देख सकते हैं। अब हम इसको जो है कि washing machine के बॉडी में फ़िटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमने देख सकते हैं washing machine के बॉडी में फ़िटिंग कर दिया है। देख सकते हैं जिस तरीके से हमने खोला था उसी तरीके से यहाँ पे फिटिंग कर दिया है प्रॉपर तरीके से। इसको जो है कि शाफ्ट से यहाँ पे कनेक्ट भी कर दिया है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सभी जिस तरीके से हमने इसको खोला था उसी तरीके से हमने यहाँ पे फिटिंग भी कर दिया है। प्रॉपर तरीके से इसको टाइट कर दिया है ताकि हमारा किसी भी तरीके से लूज ना रहे। यहाँ पे इसके कनेक्शन को भी हमने कर लिया है और अब हम इसको चेक करेंगे, देखते हैं कि हमारा मोटर यहाँ पे चलता है कि नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं इसके स्विच यहाँ पे ये देख सकते हैं।
तो इसके पैनल को भी हमने खोल लिया था और इसके पैनल को भी हमने चेक किया था, तो पैनल हमारा यहाँ पे सही है। इसके वायरिंग वगैरह सभी ठीक हैं, देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसको हमने नहीं कुछ किया है। यहाँ पे हमारा मोटर प्रॉब्लम था तो मोटर को हमने सही किया है। अब हम इसको टेस्ट कर लेंगे एक बार कि हमारा मोटर प्रॉपर तरीके से चल रहा है कि नहीं। तो चलिए इसके मोटर को हम चेक कर लेते हैं, उसके बाद आगे आपको मैं दिखाता हूँ वीडियो में। यहाँ पे हमने मोटर के जो भी वायर हमने जो कटिंग किए थे उसको उस तरीके से मिला के जोड़ दिया है, न्यूट्रल को न्यूट्रल से और कैपेसिटर को कैपेसिटर से जोड़ दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने दूर दूर कर दिया है ताकि आपस में शॉर्ट ना हो। और अब हम इसको जो है टेस्ट करेंगे। तो चलिए इसको एक बार हम लगाते हैं सीरीज़ में यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने सीरीज़ में लगा दिया और यहाँ पे हम एक बार ऑन करने की कोशिश करते हैं। ये हमारा स्विच है इसका जो कि ड्राई का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा मोटर जो कि चालू हो गया है, देख सकते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये घूम रहा है, देख सकते हैं। तो हमारा ये मोटर बिल्कुल ओके है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से अब हमारा ये चल रहा है। और यहाँ पे ये थोड़ा ये वाइब्रेशन कर रहा है क्योंकि अभी इसका हमने नीचे से स्क्रू टाइट नहीं किया है, तो इसका स्क्रू को हम टाइट कर देंगे। फ़िलहाल हमारा ये मोटर बिल्कुल ओके है, सही कंडीशन से चल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर तरीके से कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे जैसे ही इसको हम उठा रहे हैं, इस ये हमारा ये कि मशीन जो है ये सुखाने वाला ये बंद हो जा रहा है मोटर। तो हमारा ये बिल्कुल सही कनेक्शन है दोस्तों, क्योंकि ऐसा ही होता है। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे हमने इसको उठाया इसके जो कि ढक्कन को, तो ये हमारा जो है कि बंद हो गया। और जैसे ही हमने इसको गिरा दिया नीचे की तरफ, तुरंत हमारा मोटर चालू हो गया है। अगर आप देखेंगे तो आपको दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे नीचे से मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे से ये हमारा मोटर चल रहा है। तो आप भी इस तरीके से अगर आपका ड्राई जो है कि काम नहीं कर रहा है, सुखाने वाला मोटर नहीं चालू हो रहा है, जैसा कि यहाँ पे भी आपको मैं दिखा देता हूँ पहले, तो ये भी हमारा मोटर बिल्कुल ओके है। तो आप इसी तरीके से इसके जो है कि वायरिंग और इसी तरीके से इसको जो है रिपेयरिंग का काम सीख सकते हैं। और अगर आपका ये कभी भी इस तरीके का फॉल्टिंग आए, मोटर नहीं चालू हो, तो आप इसी तरीके से इसको ठीक कर सकते हैं।